जानसे जले के लहचूरा थाने में ब्यान देने के बहाने बुलाकर थाना धेक्ष ने एक महला को डराया धमकाया जानकारी के इंसार थाना लहचूरा चेतर के इंतिगरताने वाले एक ग्राम की महला ने अपने ही ससूर के उपर लहचूरा थाने में छेट-छाट का मुकदमा दर्श कराये था जिसको लेकर थाना लहचूरा प्रभारी ने वक्त पेड़ित महला को थाने में बियान हेतु बुलाया और उसे थाने में ही धमकाने लगे और अज सब्भे भायशा का प्रियोग कर महला को धमकाते भी कहने लगे कि तुने ससुर को जूठा फसाया अब तुझे ही अंदर कर द लेकर लहचूरा थाने गई थी तब भी लहचूरा प्रभारी ने उसी को बेठा लिया था और कुछ असरदार लोगों की कहने पर उससे डरा धमका कर प्रारतना पत्र वापस लेने को कह रही थे लेकिन शेत्रा धीकारी इसने हातिवारी को जानकारी होने पर उन्होंने थान लहचूरा प्रभारी को पेड़ित महला को नियाय देने के लिए आरोपी के विरुद मकदमा धर्श करने का आदेश दिया था तब कही जाकर महला को नियाय मिला था लेकिन पर दिया था था तो उस दिन भी हमें पूरी मतलब साड़े च्छा बजी राथ तक मतलब बना कर बैठाए रहे वो लेकि एक खराब हो गया बेखराब हो गया मतलब कि मतलब यह राजी नामा कर ले तो वह लोग पहली दबाव डालते रहे आज सुगा या फौन दरो मतलब दरोगा जीगा मतलब इंकी आप खाने आओ और आपके ब्यान लेना है तो थोड़ी देर रोके और मैडम बहां से आई तो मतलब मैडम और जो हमारी सब्सक्राइब हो दोनों जने हम पे दावाव डालने लगी मैडम डालने नहीं के काफो दी आप अपने सब्सक्राइब हो जाते हैं तो यह लोग हम पर जाते हैं तो यह लोग हम ब्यान देने के लिए जाती हैं तो बोलोग आपको परेसम काईब हैं तो आप क्या चाहती है हमें चाहते हैं कि हमारे साथ जो हमारे साथ हुआ उसके लिए हमें इंसाफ मिले और वहां थाने जाए तो कोई जोजवा जस्की ना हो कोई धामकी ना मिले हमको